जेहिन सात्यू स्वागत है आपका Self Study Classes विस समिजेन यूटूब चैनल में दोस्तों आप Hindi साहित के स्टूडेंट हैं और ऐसे एक्जाम की तयारी कर रहे हैं जिनमें हिन्दी साहित पूछा जाता है जैसे नेट एक्जाम है, PGT है, RPSC, LT grade, TET एक्जाम, कोई भी एक्जाम की तयारी कर रहे हैं Self Study Classes YouTube चैनल से जहां पर आपको ऐसी ट्रेक बताई जाती है दोस्तों कि आप कभी भूल ही नहीं सकते जैसे कोई भी प्रस्ण हो, रचनाय हो, कभी हो, कुछ भी हो आपको अनोकी ट्रेक बताई जाती है तो पूरा वीडियो आपको जरूर देखना है और वीडियो को like और share जरूर करना है रोज साड़े नौवजे सुबाज साड़े नौवजे तिर्की वीडियो का तिर्की हिंदी साहत वीडियो आता है आपके पास देखना ना भूलें रोज आपका आज का पहला प्रस्न है दोस्तो सबसे पहले हम आपको टेस्ट करवाएंगे और फिर आपको ट्रेक से याद भी करवाएंगे तो आपका पहला प्रस्न है कि तुल्शी दास की काब कला की सबसे मधोर्तम अभी व्यक्ति कौन सी है चार विकल कितनी कितियां मानी जाती है बारह ठीक है बारह मानी जाती है उन शबी मैंसे जो सबसे प्रिशिद्ध और मधुर्तम अभी व्यक्ति है वो कौनसी है यहां पर बताना है आपने वो पढ़ा होगा कि चित्रकूट के घाट में भाई संतन की भीड और तुलसिदास चंदन के सें दोस्तों आपको पता होगा आपने बिल्कुत सही आंसर बताया गीता वली सबसे मधुर्तम अभी व्यक्ति क्या हो अभी व्यक्ति क्या है दोस्तों इनने गीत गाये हैं किसके स्री राम की भक्ति के गीत गाये हैं तो सबसे मधुर्तम अभी व्यक्ति कौन सी होगी गीत मतल स्वारभ गीताव ली याद रख लेना इनकी राम necesita मानस रचना बहुत थी प्रसिद्र दोस्तों सरवांदिक ठीक हैं लिखेंगे राम महा कभ ऑधविभासा का महा कभ है ठी Board करें और कभीता वली की बात करें कौन सी बहाenne में लिखे थें ब्रेजबहासा है ठीक है इनको hours जाmost में आपको याद रखनी है अंगला question से पूछा जाता हैस तीहराई स्युराज भूसरण की रचना कार कौन है चार बिकल्प हैं आपके सामने दो सेकेंड आपको दिये जाएंगे और बनी बताई जाए को डोस्तों जब तक मैं आपको बता दूँ कि जो सिवराज भूसरण ग्रंत है इसमें अलंकारों की जो संख्या बताई गई है वो 105 अलंकारों की संख्या बताई गई है याद रखने ना कितने अलंकारों आप से question पूंचा जाएगा कि निवन मैंसे बताई है किस रचना में 105 अलंकारों की चर्चा हुई है या 105 तो पाच अलंकारों की चर्चा किस रचना में हुई है तो आपको अतर होगा सिवराज भूशन प्रशं में ठीके और शिवराज भूशन की रचना कार कौन है और हमने याद की थी एक रचना जगद दिनूद रचना किसकी है पदमाकरजी की है ठीक है याद रख लिना अंगला कोशन आपको बता है रीती रातमा काब्यस से आपसे काब की परिभासाइं भी पूछी जाती है दोस्तों अब रीती रातमा काब्यस से कह दिया कि ये परिभ रीती संपरदाय और रीती काल रीती काल अलग रीती संपरदाय अलग रीती संपरदाय की प्रबरता कौन है रीती रीती से पूजन करवाते हैं कौन बामन लोग पंदित लोग जिने पंदित बोलते हैं न वो बामन लोग रीती रीती से करवाते हैं पूजन भगवान की तो र रीती संपरदाय के कौन होगे बामन है ना बामन यानि कि एक नमबर अब जब रीती संपरदाय के बामन है तो रीती रातमा का अब्यस्त भी कौन कहेगा कौन कहेगा बामन यानि कि जो बिकल्प नमबर आपका एक है वो बिलकुस सही हो जाएगा आप से पूछा जाता है दोस अब आप कहोगे दोस्तो अलंकार संपरदाय के कौन है तो अलंकार संपरदाय के भामा है और आप बताते हो दोस्तो कि वो बिभिन्य प्रिकार के अलंकार करता है सोनी की चेन पहनता है बड़े बड़े जेबर पहनता है वो तो क्या है भामा साय है तो अलंकार संपरदाय अलं अलंकार कौन करता है भामा साह है बहुत अलंकार करते हैं अलंकार संप्रदाएगी ठीक है अलंकार को काब का प्राण मानने वाली आचार कौन है दोस्तों काब का प्राण मान लिया प्राण ऐसा सब्द जो हमेशा बहु बचन में प्रियोग होता है प्राण प्राण निकल अब एक चीज बताना दोस्तों, कि सबसे ज़्यादा आप अलंकार करते हो, तो काय का करते हो, केसों का करते हो, काय को करते हो, केसों का, विबिन प्रकार की डाई डालोगे, विबिन प्रकार की महंदी डालोगे, आज कल देखा है आपने, कि इतने आंगे के बस बाल लाल कर द ठीक है आपने सुना होगा कि जिस प्रकार वैक्ति की सोवा आवूश्रण से बढ़ती है उसी प्रकार काब की सोवा बढ़ाने वाले तत्तों कहलाते हैं अलंकार ठीक है तो अलंकार वैसे हम आवूश्रण और अलंकार तो इसी प्रकार से आप ले लें कि केस का हम क्या करते है अलंकार करते हैं कि यानि कि केस अधात को काब का प्राण मानने वाले हैं दुस्तू केस अधात बात करें मतिराम की तो मतिराम की एक रचना है ललित-ललाम ललेत-ललाम और इस चीज को वूला जाता है दोस्तो लिलार क्या वो लज़ाता है लिलार तो लिलार या ललाम मतिराम और यहाँ आपार क्या रहती मती बोले मती कहां गई थी बोले ललाम है ना मती कैसी हो गई ललाम हो गई थी तो मतिराम की ललेत ललाम रचना याद रख लेना ठीक है सभी लोग याद रखेंगे और अ चिंतामणी दोस्तों बहुत ही प्रिसिद्द माने जाते हैं इनकी एक रचना है कभी कल्पतरू मैंने आपको समझाया था याद करवाय था कि कुल की चिंता सभी लोगों को रहती है कुल की चिंता तो कभी कुल कल्प तरू यह रचना किसकी है चिंता मनिकी है बिहारी जी की तो बिहारी सस्ती है है ना घनानंद की सुजान सतक इस प्रकार सी रचना है और दोस्तो एक चीज बताना दो सेकिन में आप अपने उत्तर का चैन तो करेंगे लेकिन अगर आपके उपर किरपा राम की हो जाए तो क्या होगा आपका अहत होगा की हित होगा जल्दी से उत्तर बताओ अगर आपके उपर किरपा राम की हो जाए तो आहेत होगा की हेत होगा हेत होगा तो हेत तरंगनी जो रचना होगी वो किसकी होगी किरपा राम की क्योंकि किरपा राम की होगई तो हेत ही होगा साब तो हेत तरंगनी किरपा राम ठीक है याद रख लेना अंगला बताना दोस्तो इसके लता की रचनाकार कौन है घनानन्द आलम बोधा या फिर चिंता मनी तो याद कर लेना दोस्तो हैना क्योंकि आपको पता है कि इसकी की लताएं फैला रहते कौन घनानन्द हैना घनानन्द क्या फैला रहते इसकी की लताएं फैला रहते तो इसक कर दिया था और ये जब वहां से निकाले गए है ना फिर बाद में कहीं और मच में चले गए ति घंननजी आपको पता होगा फिर इस के रता की रचनाकार आपको याद रखना है घंननद है ठीक है याद रखना है और आलम की जो मादवानल काम कंदला है ये कौन सी भाहासा में लिखी गई अबदी भाहासा में लिखी गई है ना यह चीज भी हमने आपको बताया था और है याद रख लेना इसको अंगला है दोस्तों अंगद दर्पण की रिचनाकार कौन है इस वरी अंग दरपन अंग नहीं अंग दरपन रसलीन है सेनापती है मतिराम या फिर किरपाराम है तो एक चीज बताना दोस्तो आज कल के जो किसोर होते न किसोर किसोर किसोरिया होती है वो दरपन में अपने अंग देख देख के बड़ा रस लेते हैं मैं कितना सुन्दर हूं दिन में कम से कम 10 से 15 वार तो दरपण देखते हैं है ना तो अंग दरपण में देख देख क्या लेते हैं रस लेते हैं तो अंग दरपण की रचनाकार रसलीन अंग दरपण की रचनाकार रसलीन इस प्रकार से याद करना कि अंग दरपण में देख करकी रस लेते हैं तो रसलीन है ना याद करेंगे और दोस्तो एक रचना है सेना पती जी की कौनसी है जल्दी से आपको बताना है काब रतना कर ऐसे करके है सेना पती की बहुत बढ़ी या रचना है है ना वो आप याद रख लेना और पता दिना कमेंट में कौनसी है मुझे याद नहीं आ रहे हैं की टेका हैं किसी ग्रंध की लिखी गई तो लिखी गई राम चर्फ मानस की उसके बाद किसी की लिखी गई तो किसकी लिखी बेहारी सस्तही की ठीक है यह चीज आपको याद रखनीemin은 और बेहारी सस्थाई बिहारी जी की रचना है ठीक है बीजक तो आपको पता ही है कबीरदास जी की है है ना पदमाबत इनकी मलिक मुहंबद जायसी की पदमाबत है है ना सूर सागर आपको पता है सूरदास जी की है है ना तो यह सारी रचना है आपको याद भी करनी है घनानंद को गनानंद को जीवन परिचा जैसे याद करते हो देखना कैसे याद होता है आपको चार बिकल्प हैं, चार में से आप चेहन करके दो सेकेंड में उत्तर बताएंगे फिर मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर जो चित्र में हैं वो क्या कर रहा है संकर जी का सीस नवारा है सीस नवारा है तो नवारा है तो ब прог निसंकरजी का सीसद नवा रहा है है ना, सीस नवाते हैं तो नवासी ठीक है, नवाते हैं तो नवासी हैना, याद रख लेना और आप भी सीस नवा लेना इस प्रकार से संकरजी का तो आ नमबर जो है आपका, बिलकुत सची हो जाएगा है ना अंगला कोच्छन आपको बताना मुकुट धर पांडे का जन्म हुआ था तो कब हुआ था दोस्तों यह मुकुट रखा है मुकुट और यह मुकुट कुतने का है पता है कितने का है 95 का है कितने का है आपको पता है दोस्तों चायबाद की प्रवर्तक यह भी माने जाते ह पन्त को नंददुलारी बाचपे ने माना छ complètement है यह ना जैशंकर्प्रसात को ईलाचंदर जोसी ने माना छह बात का पर लगत और मुकुट धरपांडे की जन्म की बात आती है तो यह मुकुट है और मुकुट कितने रुपे का है 95 रुपे का है तो मुकुट धरपांडे का जो जन्म होगा वो कब होगा 1895 से 1984 यह इनका जन्म है मैं आपको पूरे जन्म में याद करवा दूँगा जन्मकाल है ना तो थारा सो पंचानवे में इनका जन्म हुआ था ठीक है अब आपको अबला जीवन हाए तुम्हारी यही कहानी आचल में है दूद और आखों में पानी यह पंक्ति किसकी है दोस्तों बहुत ही प्रिसिद्ध पंक्ति है और यह सोधरा जो की खंड काब है है ना खंड काब्यातम कि महा काब करती है यह सोधरा और बहुत ही बढ़िया है दोस्तों है ना मैतिशन गुप्ति की रचना है तो याद रख लेना यह पंक्ति हमेशा पूछी जाती है कि अबला जीवन हाए तुम्हारी यही कहानी और आचल में है दूद और आखों में पानी बहुत ही बढ़िय का पंक्ती है राष्ट कभी मैतिशन गुप्त जी की है ना साकेत भी इनकी रचना है साकेत जिसमें बारा सर्ग हैं दोस्तों भारत भारती इनकी रचना है प्रसिद्ध है ठीक है गुप्त जी के बारे में आपको याद रख लेना है बहुत ही प्रसिद्ध है है ना और राम राम नरिस्त तरपाठी की मानसी एक रचना पूछी जाती मानसी रचना किसकी है तो राम नरिस्त तरपाठी जी की है महावीर परिशाद दुबेदी की बारे में बताना तो आपके लिए इनका परिचाह बताना कोई बड़ी बात नहीं सबी जानते हैं न और परिशाद जी त भूत बूत भूत नہी मैं बाब को बता रहा हूँ कि मिप्टी की बरात की रचनकार कौन है तो कौन है दोस्तु आपको पता है कि जब सीव जी की बरात निकली तो बहुत सारे तो इंबाऻ सिय की ओैं बोरز आए और बिधा बूट को कैसे रहे दियी मिट्टी इट्टी के लपेड़ पेड़ के नाच रहे तो बोले ये क्या मिट्टी की बरात आ गई ये लोगों ने देखा और बोला मिट्टी की बरात आ गई बोले नहीं नहीं ये तो स्यू जी की बरात रहे करें पीछे देखो जरा तो सब मिट्टी इट्टी भवूत भूत लगाएं थे तो मिट्टी की बरात स्यो मंगल से सुमन क्योंकि स्योजी की बरात में सब मिट्टी लगाके यानि कि भबूत लगाके गई थे कौन यह भूतूत है ना बहुत सारे तो याद रख लेना है दोस्तों स्यो मंगल से सुमन की रचना है मिट्टी की बरात अब आप को राहों के अन्वेसी किसे कहा जाता है चार मिकल्प हैं तार सब तक के कभियों को सचन्दताबादी कभियों को छायाबादी कभियों को या हालाबादी कभियों को बहुत ही बढ़िया है दोस्तों है ना आपको बता है कि राहों का अन्वेसी राहों का अन्वेसी अनकी जो राहों का अनिवेसी बन गया है वो क्या करेगा अब आपको तार देगा बोले आप हमारे राहों के अनिवेसी बन जाओ अगर कोई आपके राहों का अनिवेसी बन गया है तो आपको क्या कर देगा तार देगा तो तार सब तक के कभियों को राहों का अनिवेसी कहा जाता है औ सबी question आता है तो अग्ये जी ने कहा है ठीक है यह चीज़ याद रखनी अंगला है दोस्तो समसेर को किस काब किरती के लिए साहित्यक अकादमी पुरुषकार मिला 1977 में और यहां बात आई है दोस्तो समसेर कभियों का कभी यह ने कहा जाता है समसेर को है ना वैसा ही भी सेर आ सेर क्या करता है कभी कभी अपने सिकार को क्या करता है चूक जाता है क्या करता है चूक जाता है और अभी कभी सेर से पूछना की चूक गए तो बोलेगा चूका भी नहीं हूँ अभी और भी देखेंगे हम है ना तो सेर कभी कभी सिकार चूक जाता है और उससे पूछोगे तो वो बोलेगा चूका भी नहीं हूँ अभी कौन सेर तो चूका भी नहीं हूँ अभी इरचना किसकी होगी समसेर बहादुर की होगी और इसे कम मिलेगा साहितकादी प्रुषकार 1977 में क्योंकि साथ साथ दोड़ रहते सेर और सेकार साथ साथ दोड़ रहते सेर चूक गया त 77 यानि 1977 में इसे साहित तकादियी प्रुस्कार मिला था, संसेर बहादुर की किर्ती है, है ना चूका भी नहीं हूँ अभी, बहुत ही प्रशिद्ध है, पूछी जाती है आपकी एक्जामें, इस परकार से आपको याद रख लेना है, ठीक है, अंगला क्वेस्चन बताना दो तो समय के सामने गिर्जा, समय के सामने गिर्जा, तो समय देउता की रचना कार कौन होगे, कौन होगे, गिर्जा से गिर्जा कुमार मातुर, समय के सामने गिर्जा, ठीक है, तो समय देउता कवीता किसकी है, गिर्जा कुमार मातुर की, गिर्जा कुमार मातुर, ठीक है, ये चीज याद रखनी न है, पहाड़ पल लालतेन, मंगलेस डवराल की एक रचना पहाड़ पल लालतेन, ये भी याद रखनी है, है ना, एक कंठ बिस्पाई, दोस्ते अन्त कुमार जी की एक कंठ बिस्पाई है, है ना, ये भी आपको याद रखनी है, और समय देवता रखेंगे गिर्जा कुमार मातुर जी की ठीक है अंगला बताना दोस्तों एक नीली आग कभीता के रिचना कर कौन एक नीली आग अब एक चीज बताना दोस्तों जब व्यक्ति को मुक्ति मिल जाती है मुक्ति तो फिर अपन क्या करते है क्या करते है क्या करते है क्या करते है और उसकी जलाते हैं तो क्या निकलती है नीली आग निकलते हैं जब मुक्ति व्यक्ति को जलाते हैं तो निराला को महापरान कहा जाता है महापरान ठीक है निराला क्रांती कारी कभी ठीक है निराला सबसे ज़्यादा ब्रोध हुआ और चंद मुक्त रचना प्रिथम चंद मुक्त रचना इनकी जुही की कली है यह यह भी आपको याद रख ली नहीं चायावाद के आधार स्तंबो में प्रमुक नाम है है ना तो अंगला बताना है करफ्यू नाटक की रचना कार कौन है 1972 की रचना है करफ्यू है ना और करफ्यू नाटक की रचना कार कौन है अभी करफ्यू लगा दोस्तो कोरोना में करफ्यू लग गया लोगों ने क्या नहीं कमा पाई लच्छमी काय में करफ्यू में और करफ्यू कभी भी लगता है कर्प्णा ना्टा किसा होगा लच्छattend नार्ण लाल भोले, लच विकर्फियु में लेच्छ Di sniffी नहीं कमा पाते, तो लचसी नाराल लाल याण यानि कि जो बिकल्प नमबर आपका ए है वो बिल्कु सही हो जाएगा है ना कल एक रचना अपन ने याद करी थी दोस्तों कोर्ट मार्सल कौनसी याद करी थी कोर्ट मार्सल तो कोर्ट जाना है तो स्वधेश के कोर्ट जाना है स्वधेश के कोर्ट जाना है और ब्रिंदाव वालाल बर्मा जी की यह हमें सब पूछी जाती है तो यह चीज भी याद रखनी है कोट मार्सल स्वदेश दीपक जी की है यह भी याद रखेंगे और कर्फिव तो है कर्फिव में क्या नहीं कमा पाते लच्मी नहीं कमा पाते तो लच्मी नारण दाल अंगला बताने दोस्त को काई ने डस लिया नांग ने डस लिया चत्र में देखो खुबसूरत बहु को नांग ने डस लिया तो खुबसूरत बहु नाटक की रचनाकार कौन होंगे नांग बोडस कौन होंगे नांग बोडस क्योंकि कुबसूरत बहु को किस ने डस लिया नांग ने तो नांग आठी जी का नाटक है है ना अभिनीत नाटक माना जाता है भारते इंदु जी ने इसमें अभी नई किया था है ना यह चीज भी आपको याद रख ली नी और राजयल लक्ष्मन से आपको याद आता है दोस्तों कि इनने प्रिजा हेतेयसी पत्र निकाला था उन्नी सो सबसे अच्छी लगी है वो भी आप बता सकते हो और दोस्तों आपका जो चेलेंज प्रसन है वो क्या है पिलेक की चुडेल कहानी किसकी है पिलेक की चुडेल कल भी हमने याद करवाई थी रचना है ना तो पिलेक की चुडेल कहानी किसकी ही रचना है यह आपको चेलेंज प्रसन दिया जाता है हर व्यक्ति को चेलेंज सुईकार करके कमेंट में लिखना है कि पिलेक की चुडेल और दोस्तो पिछले प्रशने का जो आपका उत्तर होगा, वो क्या होगा, क्या भूलूँ, क्या याद करूँ, यह क्या है, हरीबन सराय बच्चन जी की आत्मकता है, और दोस्तो बहुत ही प्रशिद्ध है, क्या भूलूँ, क्या याद करूँ, कई बार पूंची गई है, है तो इसका काब रूप पूंचा था तो क्या है ये आत्मकता है बहुत सारे लोगों ने बिलकुँ सही आंसर बताए हैं ठीक है अब दोस्तो जो भी साथी टेलिग्राम ग्रूप से नहीं जुड़े हैं वो टेलिग्राम ग्रूप से जुड़ जाएं टेलिग्राम ग्रूप से है ठीक है तो सभी लोग वीडियो को लाइक करके शेयर अवस्थ करेंगे दोस्तों आज के वीडियो के लिए वस इतना ही जैहिन